हेलो एवरिवान आज हम बात करेंगे क्लेमिंग की और्गिनाइजिंग की आप सोच रहे होंगे अज़ डाइटिशन आच्छी टॉक अबाओ डाइट, फूड, फिटनेस यह और्गिनाइजिंग कहां से आ गई दरहसल इसका कनेक्शन है फिटनेस के साथ क्या कनेक्शन है कैस साफ साफ देख रहा है, कोई भी कपड़ा ढूनने में जरा से भी एनरजी, जरा सा भी टाइम आपको वेश नहीं करना पड़ेगा और सबसे इंपोर्टन चीज़ कि इस तरह और्गिनाइज करने से मेरे पास काफी खाली स्पेस भी बच गया है दरसल मैंने एक बुक पढ़ी थी ता लाइफ चेंजिंग मैजिक ओफ टाइडिंग अब जिसके बारे में मैंने आपको बताय था यह है जैपनीज ओर्गिनाइजिंग कंसल्टेंट कॉन मेरी कॉंडो की बुक तो मैंने आपसे पूछा था कि इसके बारे में आपको वीडियो चाहिए कि नहीं और आपने कहा था हाँ आपको वीडियो चाहिए दरसे इस बुक में बहुत इंट्रिस्टिंग बात लिखी हो है शुरुआत में कि अगर आप अपने फैमिली मेंबर्स के साथ काफी ज़ादा आपका अनबन रहती है तो इसका रीजन आपका कमरा हो सकता है अगर आप स्ट्रेस रहते हैं, frustrated, काफी annoyed, low on energy, mood swings बहुत ज़ादा होता है आप बार बार चीज़े भूल जाते हैं और हमेशा आपको लगता है कि आपके पास time की कमी है तो इसका एक बड़ा कारण आपका un-organized कमरा हो सकता है हो सकता है? शायद actually मैंने इस बुक की testimony पढ़ी यानी reviews पढ़े और मैं शौक थी actually वो reviews पढ़के और उन्होंने मुझे motivate किया ये बुक पढ़ने के लिए काफी लोगों ने share किया था कि जो बुक में steps लिखे हैं उन्हें follow करने से उन्हें काफी energetic महसूस हुआ वो अपनी दूसरी activities के लिए काफी जादा time निकाल पाया उन्हें business में gain हुआ fitness की तरफ उनका ध्यान गया relationship better हुए काफी relaxed और happy रहने लगे वो और सबसे important चीज काफी लोगों ने लिखा है कि weight loss में help मिली यही मैंने एक हफ़ते पहले अपने wardrobe का एक वीडियो बनाय था आप देख सकते हैं कितना unorganized और untidy है actually सारे कपड़े जो हैं वो बुरी तरहें दबा दबा कर cupboard में भरे हुए हैं और जब भी मुझे cupboard बंद करना होता तो बहुत मुश्किल से वो बंद होता था कई बार तो cupboard खुलने के बाद वो उपर जो अपने bag देखे थे वो में उपर गिर जाते थे काफी ज़्यादा untidy काफी ज़्यादा unorganized जब भी कोई कपड़ा ढूनने जाओ तो बहुत ज़्यादा time waste होता था बहुत ज़्यादा energy waste होती थी यह मेरे shoes का cupboard है और उपर उसमें मैंने socks रखी हुई है और इस socks के cupboard को भी बंद करने के लिए मुझे तीन या चार बार try करना पड़ता था book में कुछ important बात शुरुआत में लिखी है जो आपको follow करनी होंगी एक ही बार tight करें और अच्छी तरह से tidy करें यानि एक ही बार में सारे कपड़ों को ठीक करें एक special event समझें उसे perfection के लिए aim करें जब भी आप ये करना शुरुआत करेंगे ध्यान रखें कि आप एक नई तरह से life की शुरुआत करने जा रहे हैं इसमें जो methods हैं उससे अपने accordingly change ना करें और सबसे important चीज पहले चीजों को discard करें और फिर organize करें ये वीडियो मैंने last Saturday को shoot किया था कुछ steps follow करने हैं जिसमें सबसे पहला step है कि आपने सारी कपड़ों को फ्लोर पर इखटा कर लीजिए यानि अपका पूरा जो wardrobe है उसे खाली करना है आपको और फ्लोर पर सारी चीज़ें एक pile में एक mountain में mountain बना देना है सारे कपड़ों का मैं वही कर रही हूँ और इतनी जादा कपड़े थे कि मुझे समझ नहीं आरता मैं कहां से शुरुआत करूं कभी मैं वहां से कपड़े निकाल रही थी कभी यहां से कभी हैंगर्स में से निकाल रही थी और नीचे मिर पास फ्लोर पर स्पेस नहीं है इसलिए मैंने पूरे कपड़ों को बेड पर इखटा किया है एक साथ और यह देखी कुछ फोटोग्राफ मुझे मिली है जो मैं काफी टाइम से ढून रही थी यह पूरा वाद्रोब मैंने अपना खाली कर लिया है काफी जादा अंटाइडी होने के साथ साथ नीच भी नहीं है इसलिए सबसे पहले मुझे उससे नीच करना पड़ा बेसिकली एक मार्कर का कलर पूरे उसमें लग गया था सेकंड स्टेप है सौट बाइ काटेग्री यानि अप जो अपने ये माउंटेन पुरा कपड़ों को इखटा कर लिया है इसमें से आपको सौट करने है काटेग्री के यानि आपने टी-शेट्स को एक जंग एक जंग एक जंग इखटा करना है ट्रडिशनल वेर्स को एक जंग पे जो इनर वेर्स हैं आपके उन्हें एक जंग पे खटा करना है एकसेसरीज को अलग जैकेट्स को अलग यानि आपको ग्रुप्स में काटेग्री के अकॉर्डिंग इन कपड़ों को डिवाइड करना है तो मैं वही कर रह एक जहें पर रखा है और यह मैं आपको दिखा देती हूं एक एक चीज करके इसमें थोड़ा टाइम लगता है यह मेरे western wears है सारे यह बीच में inner wears है यह है मेरे traditional wears, यह socks का pile है, accessories है यह सारी के blouses है और यह bags है जितने मेरे almari से निकले है यह tops है और यह है सारी woolen wears जो ऐसी पड़े हुए थी मेरे cupards में और यह है jackets दरसल मैं travel करती हूं तो मैं अपने winters के भी कुछ कपड़े हमेशा बाहर निकालकर रखती हूं और यह बच गया था कुछ wiring भी थी मेरे almari में अब जो important चीज है वो है discard करना, declutter करना यानि आपको एक-एक कपड़े को उठाकर एक-एक pile में से, एक-एक गुच्छे में से जो कपड़े आपको रखने है वो रखने है और जो आपको discard करने है नो discard में important नहीं है किसी भी कपड़े को downgrade मत करो यानि सिर्फ यह सोच के मत रखो कि इसे मैं घर पे पहन लूगी कितनी बार ऐसे होता है कि कुछ fancy looking कपड़े आप रख लेते हैं यह सोच के कि घर पे पहनेंगे लेकिन आप उन्हें पहनते नहीं है एक important चीज आपका जो यह cupboard है उसे एक real estate की जमीन सोच के चले कि दिल्ली में, मुंबई में, बलकि पूरी दुनिया में जमीन के नाम कितने महेंगी हो गए है और उसे occupy करने के लिए अच्छी value पे करनी पड़ती है क्या आपका कपड़ा जो आप रख रहे हैं वो value रखता है आपके लिए इतनी importance रखता है कि आप उसे इतनी कीमती space अपने wardrobe में दे तो इसलिए discard करना बहुत important है और एक कपड़े को देखो उसे महसूस करना क्या वो आपको happy करता है कई कपड़े हम इसलिए रख लेते हैं क्योंकि maybe हम ये पहन लेंगे शायद इसकी ज़रूत पड़े शायद मतलब या कभी पहन लेंगे का मतलब ना है यहाँ पर दूसरी important चीज हम कुछ कपड़े खरीद लेते हैं बस शौक शौक में महेंगे होते हैं लेकिन कभी पहनते नहीं है क्योंकि maybe उनकी fitting ठीक नहीं है अपनी पुरानी jeans ये सोच कर रखते हैं कि शायद कभी पतले होंगे तो इसमें fit आजाएंगे ये सारी चीज़ें गलत हैं ये जितने भी कपड़े अपने discard किये हैं उसे एक word कहिएगा अपने कपड़ों को discard करके उन्हें ये बोलें ये book में लिखा गया है कि thank you very much for serving me कपड़ों को आपको सीधा रखना है एक फोल्ड इस थने से दूसरा फोल्ड हर step के बाद अपने हाथ से उन्हें फ्लाटन कीजिए जपैन में हाथ को therapy को बहुत अच्छा मानते हैं और हर कपड़ा आपका जब फोल्ड करेंगे इस थने से अपने आप खढ़ा होना चाहिए एक YouTube की टीशेट है मैं दुबारा आपको दिखाती हूँ एक फोल्ड Sleeves को fold, दूसरा fold, Sleeves को fold, थोड़ा सा gap आपको नीचे रखना है और फिर fold, इस तरह से आपको अपने सारे कपड़े fold करने हैं, मैं एके करके आपको दिखाऊंगे, और folding बहुत important है, तब ही ये पूरी टेकनीक काम होगी, ये एक casual top लिया है मैंने, इस तरह फोल्ड कीजिए, एक step, दो step, तीन, ये roll और ये भी अपने आप खड़ा हो रहा है, जो भी आप fold करें, उसे flatten करके अच्छी तरह, tight तरह से fold करें, और folding टेकनीक इसलिए important है, क्योंकि Mary Conlo कहती है, hangers में कपड़े नहीं टांगने चाहिए, क्योंकि वो space भी बहुत खेरते हैं, यहां मैं एक shirt क अच्छी एक हफते में मैंने ये देखा है, कि fold करने वाले कपड़े जादा अच्छे रहते हैं, यह एक suit है, traditional suit, जो इंडिया में काफी जादा पहना जाता है, एक और suit, suit को भी easily आप इस method से fold कर सकते हैं, and same result आपको मिलेंगे, same technique, अगर कपड़ा पतला है, और अपने आप नहीं खड़ा हो पारा, यानि आपको उसे जादा fold देने होंगे, यह एक dress है, western dresses को कैसे fold करना है, technique बिल्कुल same है, Folding technique इसलिए important है, क्योंकि आपने कपड़ों को आपको vertically नहीं, बलकि horizon के लगाना है, and they should be able to stand on their own, अगर आपके पास इस तने के draws नहीं हैं, जैसे मेरे पास हैं, तो आप उन्हें box के अंदर रख सकते हैं, store करके, and box can be, कोई fancy box नहीं होंगे, तो भी चलेगा, आप normal cartons जो हो time लगेगा, ये देखिए, एक tank tops है, spaghetti's हों, crop tops हों, वो भी इस method से easily fold हो जाते हैं, सबसे जदा time consuming step है ये, लेकिन एक important step है, fold नहीं करेंगे, तो जिस तरह ऐसे आप organizing हम करना चाहते हैं, वैसे नहीं होगा, सबसे important चीज, magical चीज, जो मुझे इस method की लगी, वो यही थी, the folding technique of Marie Kondo, अगर आप YouTube पे उन्हीं search करेंगे, तो method देखिएगा, किस तिने से वो प्यार से कपड़ों को सहला कर, एक एक करकी fold करती है, which is very interesting, I actually enjoyed the step, और एक और मैं आपको advice देना चाहूँगी, जब भी आप ये पूरा method करें, या ये सारी चीज़ें process करें, तो कोई अच्छा सा music प्ले कर लीजेए, अच्छी playlist चला के रखिए, बिल्कुल bored नहीं होंगे, energized feel करेंगे, और जैसे मैंने का एक special event की तरह है, इस दिन को treat करें, जिस दिन आप अपना wardrobe साफ करेंगे, the cluttering जो इससे पहले का step था बहुत important है, बिल्कुल उससे मत भूलेगा, क्योंकि वही आपक लिए lovable बनाएगा, stocking, socks, सब कुछ फोल कर ली है, और अब arranging की पारी है, arrange भी आपको category के हिसाब से करना है, यह सारे कपड़े मैंने यहां लाकर रख ली हैं, और कुछ कपड़े बेड पर भी रखे हुए हैं, मैं अपने सारे जो top wear हैं, वो एक जेंगे रख रही हूँ, यानि टी-शिर्ट, tops जो हैं, जो suits हैं, या जो dresses हैं, उन्हें में एक तरफ रखोंगी, और जितने भी bottom wear हैं, वो दूसरी तरफ रखोंगी, यह मैंने सारे टी-शिर्ट लगा ली हैं, और अब यहां पर कुछ और टी-शिर्ट हैं, मेरे पास उनहीं लगाँगी, तॉप्स करना है, यह suits हैं, यह dresses हैं, और कुछ और dresses हैं, मेरे पास maxi dresses, long dresses, वो मैंने यहां पर रख लही हैं, अब यह tops खतम हो गए, अब बारी आई bottoms की, यह कुछ trousers हैं, pants हैं, jeans हैं, यह घर पे पहने वाले pajamas हैं, यह tops हैं, कुछ crop top हैं, tank tops हैं, यह सारी चीजे हैं, और यह मेरे पास space बच गया था, तो मैंने यह पर कुछ दुपटे और unstitched suit रख ली हैं, और एक दो कपड़े, जो मुझे लगा hang करने के थे, वो मैंने hang कर दी हैं, यह accessories हैं, मैंने इन्हें भी declutter किया, इन्हें भी organize किया, हला कि अगर मैं यह पूरा process आपको दिखाती, तो बहुत लंबा video हो clothes तक, तो move करते हैं, दुबारा clothes की तरफ, और आगे मैं आपको कुछ और चीज़े बताती हूँ, एक बार जब आपने पूरे clothes organize कर ली हैं, तो हर एक कपड़े को special treatment देनी होगी आपको, with respect and love, जब भी आप उनको निकाले, तो obviously आपको निकालने में बहुत असानी होगी, उ हैंगर्स की बात करें, तो हमेशा जो लंबे कपड़े हैं, वो आपको एक तरफ से शुरुआत करनी है, और छोटे कपड़े एक तरफ, यह में पास space बज गया था, तो मैंने अपने बेबी के कपड़ों को ओपर रख दिया है, में पास काफी ample space बज गया था, 4 या almost 5 मैंने bag discard किये थे, second मैंने दुबारा से एक बार अपने कपड़ों को देखा और मुझे कुछ और कपड़े मिले थी, तो 4 या 5 bag कपड़े मेंने निकाले हैं, और यह बहुत important है, यह आप देख सकते हैं, final जब सब कुछ organized हो रहा है, कुछ इस तरह का नजर आ रहा है, मेरा जो पूरा wardrobe था, हर कपड़ा जहाक रहा है, एक तरह से आपको आवाज लगा रहा है, कि I'm here, I'm here, I think you're looking for me, office जा रहे हैं आप, ए उसके बाद मैं देखा, मैं डेली 15-20 minutes safe कर रही हूँ, in a ways, जोनने में टाइम नहीं लग रहा, मुझे पता है, मेरे कपड़े कहां रखे हैं, top है, bottom है, और बहुत peaceful होते रहती है, morning में जो stress होता है, वो इतना low हो गया है, इसे organize करने के बाद, and yes, those 15 minutes I'm spending on fitness, मैंने एक और routine स start किया है, मैं अच्छी तने खाना प्रपेर कर पाती हूँ, morning में एक एक मिनिट इंपोर्टन होता है, बच्चों को आप तियार कर रहे हैं, आप खुद office के लिए ready हो रहे हैं, normally, morning में, अगर आपको इस तने का wardrobe मिलेगा, it is very de-stressing, काफे relaxing होगा, time saver होगा, और इसलिए मैं आप fitness के लिए वो time निकाल सकते हैं, that is how it is connected, और अब आप ये देख रहे हैं, before and after की, ये दो तस्वीरे, जहां मेरा closet पहले भुरी तरह भरा हुआ था, unorganized था, uneat था, it was not good to look at, देखने में लगता था कि बंद कर दो, because it is as if बहुत restlessness आपको feel होती थी, वहीं आपके closet में, it is very relaxing, काफी अच्छा लगता है, अगर वैसिपी कोई घर पे guest आपर, in case आपका closet में जहांके, तो उसे लगेगा that this person is very organized, एक और चीज, मैंने इसमें सिर्फ clothes cover की हैं, इस वीडियो में, अगर आप चाहते हैं, की accessories, bag, का भी में वीडियो बनाओं, तो it is totally up to you, अगर आप च I won't mind sharing it with you, क्योंकि आपकी demand होगी, और मैं उस पर वीडियो बनाओंगी, so if you are new to my channel, don't forget to subscribe, और subscribe करने के साथ ही, bell icon को press करना ना भूले, ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो डालें, आपके पास उसकी updates, जो हैं, वो पहुंच जाए, साथ ही, आप हमें follow कर सकते हैं, हमारे Instagram पर हमारे Twitter पर, आज के लिए इतना ही, stay organized, stay fit, stay healthy, bye bye and I'll see you soon.